Hello everyone, welcome to the channel Gudiya blog. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो ये चाय मसाला पाउडर है। तो मेरी पूजा हो चुकी है और आज है बुधवार और तारीख है दस जनवरी। तो मेरा नाश्ता की तैयारी हो रही है और देखती हूँ आगे क्या क्या करती हूँ, आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैं बस बना रही हूँ नाश्ता, यानी कि आज बेटी हॉस्टल वापस जा रही है तो बस सुबह से लग गई हूँ उसी काम में कि टाइम से सब कुछ हो जाए। तो यहाँ पर बन गई है आलू गोभी की सूखी सब्ज़ी और जो बहुत ही घर में सबको पसंद आती है और पूड़ियों के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। और मैंने दो तरह के आटा बनाया है, एक में पालक को तैयार किया है, एक सादा बनाया है, क्योंकि घर में कुछ लोग खाते हैं सादा और कुछ लोग खाते हैं ऐसा, तो फिर दोनों तरह का ही मैंने रखा है, क्योंकि फिर एक जैसा बनाऊँगी तो कुछ लोगों के मुँह बनेंगे, तो इससे अच्छा ये है कि सबके मन का बना दो। तो बस यहाँ पर मैं बना रही हूँ और एक तरफ तवा भी रखा हुआ है क्योंकि मेरे पापा जी को रोटी है और एक तरफ बनेंगी पूड़ियाँ।
रोटी खानी होती है तो रोटी बन।
तो आजकल इतनी ठंड हो रही है, कितनी ठंड हो रही है कि सुबह को ना ये लगता है कि बस जल्दी जल्दी काम निपटे और बस हाथों को थोड़ा सा गर्म करें। और वैसे ना काम करते रहो तो नहीं ठंड लगती है, लेकिन हाँ पानी में जब हाथ डालते हैं तो ठंड तो बहुत लगती है। और मौसम ही इतना ऐसा हो रहा है कि गलन वाली ठंड हो रही है कि जैसे कि ना बर्फ़ पड़ती है, जो पहाड़ों पे बर्फ़ पड़ती है वो वाली ठंड हो रही है। तो अभी टाइम हो रहा था करीब पौने नौ बजे का और घी तो इतनी जल्दी जमता है कि बस जब तक उसको मेल्ट ना करो तब तक रोटी पे लग ही नहीं पाता है और बहुत जल्दी जम जाता है, उतारो और फटाफट से जम गया दो मिनट के बाद ही। तो यहाँ पर मैंने टिफ़िन भी पैक कर दिया है दोनों तरह का, पूड़ी सब्ज़ी का और रोटी भी। तो बस यहाँ पर पैकिंग हो गई है और बिल्कुल तैयारी हो चुकी है, बज गए हैं नौ और चाय नाश्ता सब कुछ रखा हुआ है। इधर हस्बैंड जी भी रेडी हो गए हैं और बेटी भी रेडी हो गई है, सब कुछ करके और अपनी दादी से मिलके बस निकल ही रहे हैं। और हस्बैंड जी खड़े हुए थे बाहर, तो बस टाइम हो गया था उसके जाने का, ट्रेन का टाइम हो गया था, तो बस वहाँ पर जूते वूते पहन के फटाफट रेडी हो गई और अपने बाबा से भी मिली, दादी से भी मिली। अभी इतनी ठंड है, मेरा भेजने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन क्या करें, जो काम तो ज़रूरी है तो वो तो करने ही पड़ेंगे। तो चली गई थी बेटी साढ़े नौ बजे के करीब स्टेशन, यहाँ से करीब दस पंद्रह मिनट का रास्ता है रेलवे स्टेशन का। तो फिर मैं आ गई थी अपना और दूसरी चीज़ बनाने, तो यहाँ पर बना रही थी मैं, मुझे पूड़ियाँ नहीं खानी थी, अपने लिए बना रही थी ओट्स और हस्बैंड जी के लिए ओट्स बना रही थी। तो बस यहाँ पर मैंने ना प्याज को चॉप किया, हरी मिर्च को चॉप किया और टमाटर को और मटर मेरे पास पहले से छिली हुई रखी थी तो और यही सब चीज़ें डाल के ओट्स बनाऊँगी। तो सुबह को ना पूड़ी और रोटी खाने का बिल्कुल मन नहीं होता है, ऑयली ऑयली और रोटी भी खाने का मन नहीं होता है। तो नाश्ते वाली चीज़ें और मम्मी पापा जी का क्या रहता है ना कि वो पोहा वगैरह खाते नहीं हैं और गेहूँ का दलिया है वो नहीं रोज़ रोज़ अच्छा लगता है। फिर ये लगता है कि चलो हम भी यही खा लेते हैं, अगर दलिया बन जाता है तो फिर अपने लिए अलग से क्या बनाओ। लेकिन फिर ये लगता है कि अगर हमेशा यही खाते रहेंगे तो फिर बस प्याज, टमाटर, हरी धनिया, हरा मिर्च मैंने चॉप कर लिया था यहाँ पे। फिर कढ़ाई रख दी, फिर उसमें थोड़ा सा मैंने देसी घी डाल के और प्याज और हरी मिर्च डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें टमाटर भी साथ में ही ऐड कर देंगे। बस थोड़ा सा इनका कच्चापन निकल जाए, इतना भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और उसके बाद फिर मैंने ना इसमें पानी डाल के और नमक और मटर भी डाल दी थी, इससे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। और फिर ओट्स भी डाल दिया था, साथ में डाला था मैंने थोड़ा सा मैगी मसाला और डाल दिया खूब सारा पानी। और बिल्कुल तब गाढ़ा ना हो इसलिए बहुत सारा पानी डाला, ठीक ना हो बहुत ज़्यादा। तो फिर उस पर से डाल दिया, फिर बन गया था हरा धनिया डालने के बाद। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है मुझे, तो मैं रोज़ खा सकती हूँ ओट्स वाला दलिया और हेल्दी भी रहता है। फिर उसके बाद ना मम्मी जी ने मम्मी जी ने गाजर काटनी थी तो मैंने उसके लिए पानी बॉयल होने रख दिया था, उसमें हल्दी और नमक डाल के कि अचार बनाना था कि आज से तैयारी करेंगे तब ये कल बन पाएगा, क्योंकि इसको सुखाना भी रहता है ना, तो बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, बस इतना करना है कि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और पानी में बॉयल, दो बॉयल आ जाएँगे बस, उसके बाद मैं इन गाजर को निकाल लूँगी। हल्दी से क्या होता है ना कि बहुत ही अच्छा कलर भी आता है अचार में, और नमक से बहुत दिनों तक अचार जो है ना लंबे समय तक सही बना रहता है, ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए, ये दोपहर का टाइम था, करीब लंच भी बनाना था मुझे इसी टाइम पे, और पूरा दिन हो गया था इसी तरह से करते करते, और ठंड इतनी हो रही थी। ये देखिए सॉफ्ट हो गई हैं। फिर मैंने इनको निकाल के ना एक बर्तन बड़े बड़ी सी थाली में निकाल लिया था। फिर ये जिनका इसको ना मैं पेपर के ऊपर डाल दूँगी, जिससे कि ना ये पेपर जो होगा ना वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा और गाजर जल्दी से उसकी नमी ख़त्म हो जाएगी। तो इधर करीब दोपहर में ढाई बजे के करीब बेटे का आ गया था ऑनलाइन लैपटॉप, तो वो अपना लैपटॉप चला रहा था, ऑनलाइन ही ऑर्डर किया था तो वो आ चुका था। तो इधर मैं फिर आ गई थी लंच बनाने। लंच में भी आलू गाजर की सब्ज़ी ही बना रही थी, क्योंकि मम्मी जी को गोभी नहीं खानी थी, गोभी उनको बादी होती है, तो फिर मैंने कुछ दूसरा अलग से नहीं बनाया, क्योंकि ना ऐसा एक सब्ज़ी बन जाए और दूसरी भी बना लो ना तो फिर ये सब्ज़ियाँ पड़ी रहती हैं, फिर बेकार होती हैं। फिर हमने भी वही खा ली थी आलू गाजर की सब्ज़ी। एक सब्ज़ी पहले से सुबह की थी तो बस उसी से काम हो गया था लंच का। तो यहाँ ये देखिए आलू गाजर की सब्ज़ी ना बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाई थी मैंने, बिल्कुल भी मिर्च मसाले नहीं डाले थे, बेसिक से हल्दी, धनिया और नमक। इसमें लाल मिर्च भी नहीं डालती हूँ मम्मी जी और पापा जी की वजह से, केवल हरी मिर्च ही डालती हूँ।
तो सब्ज़ी भी हमारी हो गई थी तैयार, हरा धनिया इसमें डाल दिया था और लंच हमने कर लिया था। फिर हमारा ना शाम को चाय का टाइम हो गया था। तो ये ना मेरे किचन में ही ना कॉर्नर में एक मैंने प्लांट लगा रखा है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। किचन में मुझे घुसते ही बहुत अच्छा एहसास होता है। फिर मेरी चाय बनने मैंने रख दी थी और चाय बनती है तो मैं पानी ज़रूर पीती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा गुनगुना पानी कर लेती हूँ। चाय वाले बर्तन में ही पहले पानी ज़्यादा सा रख देती हूँ, फिर एक गिलास अपना पानी निकाल लेती हूँ, उसके बाद फिर चाय बनाती हूँ। मम्मी जी ने बोला था गुड़ की चाय ही बनाना। शाम को अक्सर ऐसा होता है ना कि बस गुड़ की ही चाय, और वैसे भी मैं तो गुड़ की ही पीती हूँ, मुझे पसंद भी है और चीनी नुकसान करती है, चीनी जितना कम से कम खाया जाए उतना अच्छा है। तो यहाँ पर गुड़ मैंने डाल दी थी और पता है गुड़ को और दूध को साथ में अगर बॉईल कर लेते हैं ना तो दूध फट जाता है। तो मैं ना दूध को अलग से बॉईल कर रही थी और चाय पत्ती, अदरक और गुड़ को अलग से बॉईल कर रही थी। फिर मैंने बॉइल्ड दूध इसमें डाला और गैस पे बहुत देर इसमें बॉईल नहीं आने दिया, बस उतार दिया, क्योंकि दोनों चीज़ बॉइल्ड थी, दूध अलग से बॉईल किया हुआ था और चाय अलग से बॉईल की थी। इसी बीच में ना हो गया था संध्या आरती का टाइम, तो मैंने की संध्या आरती और संध्या आरती करने के बाद फिर हो जाएगा डिनर का टाइम, तो डिनर भी मुझे बनाना था। और डिनर के टाइम पे पता चला कि हमारे लिए दावत घर पर ही चलकर आ गई है ना। ऐसा हुआ था कहीं से आ, मेरी ननद है ना, उनकी सब्जियाँ यहाँ पर गर्म करके फिर मैं ना दे दूँगी, खुद भी खा लूँगी और सबको दे दूँगी खाना। और फिर बस यही हमारा आज का ब्लॉग था। और बहुत सारी पूड़ियाँ थी, तो यहाँ पे सब्ज़ी भी गर्म हो गई है, पूड़ियाँ भी गर्म कर ली हैं और खा लेंगे खाना। और आज यहीं पर अपना वीडियो का करेंगे एंड, क्योंकि ना ब्लॉग ज़्यादा लंबा हो जाता है, फिर इसलिए थोड़ा सा वीडियोस को कट कर करके ही मैं आपके साथ आपके पास भेजती हूँ। तो पूड़ियाँ यहाँ पे ना गर्म करके मैंने कैसरोल में रख दी थी, मम्मी पापा जी के पास सब एक साथ ही रख दूँगी ले जाके, क्योंकि बार बार अगर गर्म करूँगी ना तो वो टाइट हो जाती हैं। तो बस यहीं पर ब्लॉग करूँगी एंड। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलूँगी एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण, टेक केयर।